दोस्तों, आज हम बात करेंगे Pradhanmantri Awas Yojna के तहत होम लोन को कैसे अप्लाई करते हैं, इसके तहत क्या-क्या क्राइटेरियाज हैं जिसको आप फुलफिल करना पड़ेगा और आपकी इनकम ग्रुप कौन सा है। जैसे कि आप सबको पता है इंडिया के अंदर इनकम ग्रुप को E W S, L I G, M I G one और एम आई जी टू के अंतर्गत बांटा गया है। और आप खुद अपनी इनकम के हिसाब से कौन सी ग्रुप में आते हो और उस ग्रुप के अंतर्गत आपको कितना सरकारी की तरफ से पैसा मिलने वाला है Pradhanmantri Awas Yojna के तहत, इन सारे चीज़ों के बारे में बहुत सिंपली और इन डिटेल चर्चा करेंगे दोस्तों। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं ऐसे छोटे-छोटे INFORMATIVE वीडियो बना के लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पीएम आवास योजना के बारे में अगर आप गूगल में सर्च करोगे तो आपको हर एक बैंक की वेबसाइट के अंदर इसका संपूर्ण विवरण मिल जाएगा। हम यहाँ पे एसबीआई की बैंकिंग वेबसाइट के अंदर जाके वहाँ से हम इसके बारे में इन डिटेल बात करते हैं। इस प्लान को 2015 में लॉन्च किया गया था। 2022 में अपने देश की 75वीं आज़ादी का सालगिरह है, तो वहाँ तक सबके पास अपना घर होना चाहिए, इसको नज़र में रखते हुए सरकार ने इस प्लान को लॉन्च किया था। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस लोन को कैसे अवेल करें, कैसे अप्लाई करें, कैसे प्रोसेस करें। दोस्तों ये बिल्कुल सेम है जैसे आप एक नॉर्मल होम लोन अप्लाई करते हो किसी भी ब्रांच में। यहाँ पे आपको कोई भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। हाँ दोस्तों, कोई भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट आपको देने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको जब लोन अप्लाई कर रहे हो उस टाइम आप बैंक के एम्प्लॉई है वहाँ पे बताइए उनको कि मुझे पीएम आवास योजना के तहत जो सब्सिडी मिलता है वो मिलना चाहिए। तो इस सारे चीज़ को आपका बैंक प्रोसेस करेगा। लेकिन दोस्तों आप इस योजना के तहत जितने भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में, तो उसको सारा फुलफिल करोगे तभी आपको इसका सब्सिडी मिल सकता है। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला जो क्राइटेरिया है, आपकी या आपकी वाइफ के नाम पे कोई भी पहले से पक्का मकान नहीं होना चाहिए। ये जो घर आप खरीद रहे हो जिसके तहत इस आवास योजना की सुविधा लेने वाले हो आप, ये आपका पहला घर होना चाहिए, तभी जाके आपको इसका सब्सिडी मिलेगा। दोस्तों अगर आप या आपकी वाइफ के नाम से पहले से पक्का घर है तो आपको होम लोन तो मिल जाएगा दोस्तों, लेकिन इसका जो सब्सिडी है वो नहीं मिलेगा। अभी हम बात करते हैं आपको सब्सिडी मिलेगा कितना। दोस्तों देखिए दोस्तों, अगर आप E W S oblique L I G category में हो तो आपको दो लाख सड़सठ हज़ार तक रियायती मिल सकता है सरकार की तरफ से। अगर अगर आपके जो इनकम है वो एम आई जी वन के अंदर आता है तो आपको वहाँ पे दो लाख पैंतीस हज़ार तक सब्सिडी मिल सकता है। अगर आपका जो इनकम ग्रुप है वो एम आई जी टू के अंदर आता है दोस्तों, तो आपको दो लाख तीस हज़ार तक सब्सिडी यहाँ पे मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम देख लेते हैं आप अपनी इनकम के हिसाब से कौन सी ग्रुप के अंदर आते हो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे ई डब्ल्यू एस के बारे में, जिसको बोलते हैं इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन। अगर आपका सालाना इनकम जो है जीरो से लेकर तीन लाख के अंदर आता है दोस्तों, तभी आपको ई डब्ल्यू एस कंसीडर किया जाता है। अगर आपका फिर सालाना इनकम तीन लाख से लेकर छः लाख के अंदर है तो आपको एल आई जी यानी लोअर इनकम ग्रुप के अंदर लिया जाता है दोस्तों। और M I G one, M I G two जो दोस्तों जो है, अगर आपका जो इनकम है छः लाख से बारह लाख है सालाना तो आप एम आई जी वन के अंदर आओगे। और आपकी अगर बारह लाख से लेकर अठारह लाख है सालाना तो आप मीडियम इनकम ग्रुप टू के अंदर आओगे दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे आप खुद चेक कर लीजिए आप, आपका जो इनकम ग्रुप है वो कौन सा है और आपको यहाँ पे कितना सब्सिडी मिलने वाला है। अभी हम बात करते हैं दोस्तों इंटरेस्ट रेट के बारे में। दोस्तों एक नॉर्मल होम लोन की जो इंटरेस्ट रेट होता है, सेम इंटरेस्ट रेट आपको दिया जाता है इस योजना के तहत। आप जिस बैंक से होम लोन का अप्लाई कर रहे हो उसी बैंक का जो होम लोन की इंटरेस्ट रेट चल रहा होता है उसी हिसाब से आपको मिलता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे इंटरेस्ट रेट दो टाइप का होता है। अगर आप होम लोन ले रहे हो तो वहाँ पे एक आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट में आप ले सकते हो या फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट में ले सकते हो दोस्तों। अभी इसको हम और सिंपली समझते हैं दोस्तों। फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट दोस्तों ये होता है, आप जिस टाइम लोन अप्लाई कर रहे हो, जिस टाइम आपका लोन की प्रोसेस चल रहा है, उसी टाइम जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैंक लोन दे रहा है, होम लोन दे रहा है, उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका जितने साल तक टेन्योर होगा लोन का, यानी 20 साल 30 साल तक होगा, तो उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आप हमेशा पे करते रहोगे। लेकिन जो फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है दोस्तों, ये हमेशा कम ज़्यादा होता रहता है दोस्तों। जैसे आपको पहले पता है कि पहले जो होम लोन की जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था दोस्तों थोड़ा सा ज़्यादा था, आजकल कम हो रहा है। ये दोस्तों डिपेंड करता है बेसिकली आरबीआई की जो रेपो रेट होता है उसके ऊपर। आरबीआई हर दो महीने में अपना रेपो रेट पब्लिश करता है और इसके ऊपर सपोज आजकल रेपो रेट फोर परसेंट चल रहा है तो इसके ऊपर बैंक अपनी प्रॉफिट लगाता है जिसको स्प्रेड कहा जाता है। तो उसके चलते जो होम लोन होता है वो छः से सात परसेंट के अंदर होता है आजकल। तो दोस्तों आजकल जैसे रेपो रेट कम है उसी हिसाब से होम लोन की इंटरेस्ट भी कम चल रहा है, लेकिन ये उल्टा भी हो सकता है इन फ्यूचर। अगर रेपो रेट बढ़ा देता है आरबीआई तो उसी हिसाब से होम लोन की इंटरेस्ट रेट वो भी बढ़ जाएगा दोस्तों। तो ये आप तय कर लीजिए आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन लेना है या फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट में लोन लेना है, ये आपकी मर्जी है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे एक मन में आपका सवाल आ सकता है कि अगर आप कोई पुराना घर खरीद रहे हो तो आपको वहाँ पे क्या ये सब्सिडी मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा दोस्तों। अगर आप कोई पुराना घर खरीद रहे हो लेकिन ये पहला घर है आपका, तो वहाँ पे भी आपको सब्सिडी मिलेगा। बस इतना ही दोस्त नहीं दोस्तों, अगर आपके पास कोई पहले से कच्चा मकान है और उसको आप रिनोवेट करके उसको पक्का बनाना चाहते हो, उसके ऊपर भी आपको सब्सिडी मिलेगा। अगर आपके पास कोई प्लॉट भी पड़ा है उसके ऊपर आप नया कंस्ट्रक्शन करना चाहते हो तो यहाँ पे भी आपको सब्सिडी मिलेगा दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे एक और क्राइटेरिया है, अगर आप एक रेडी टू मूव मकान खरीद रहे हो, यानी ऐसा मकान जो पहले से बना बनाया हुआ है अब बस आप खरीद के वहाँ पे रहने वाले हो, तो वहाँ पे अगर आप E W S oblique L I G category के अंदर आते हो, यानी आपका जो इनकम है अगर छः लाख के अंदर है सालाना, तो आप जब भी घर खरीदोगे दोस्तों वहाँ पे आपका लेडी ओनरशिप का होना कंपलसरी है, यानी आप को ओनरशिप अपनी मदर या अपनी वाइफ को देना ही पड़ेगा, तभी आपको सब्सिडी मिलेगा। लेकिन अगर आप प्लॉट प्लस कंस्ट्रक्शन वाला होम लोन लिए हो दोस्तों यहाँ पे, यानी आपके पास प्लॉट है और उसके ऊपर आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हो, यहाँ पे आप भले ही ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर हो या एल I जी के अंदर हो, तो आपको यहाँ पे कोई लेडी ओनरशिप का कंपलसरी नहीं है। और M I G one, M I G two के लिए आप किसी भी प्रकार की लोन लो, वो कंस्ट्रक्शन का लोन हो या रेडी टू मूव वाला मकान खरीदने वाला लोन हो, तो यहाँ पे ऐसा कोई कंपलसरी नहीं दिया गया है कि आपका लेडी ओनरशिप होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे आप जेंट्स ओनरशिप रख सकते हैं, आपको तब भी आपको सब्सिडी मिल जाएगा। नेक्स्ट जो क्राइटेरिया है वो कारपेट एरिया के ऊपर है दोस्तों। कारपेट एरिया उसे कहते हैं दोस्तों आपकी घर की अंदर वाली जो हिस्सा होता है, जितने एरिया आप फ्लोरिंग कर रखे हो, जितने एरिया में आप मार्बल या टाइल्स बिछाते हो, उसका अगर पूरा का पूरा अगर आप एरिया निकालो कैलकुलेट करके, यानी क्षेत्रफल निकालोगे तो उसको आप कारपेट एरिया कहेंगे। यानी दोस्तों आप जितने लैंड पे कंस्ट्रक्शन करोगे उसके ऊपर से अगर आपकी दीवार की जितना एरिया कवर हो रखा है, दीवारों को हटा दोगे तो अंदर की जितना भी एरिया बच जाएगा ये आपकी कारपेट एरिया रह जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस सेक्शन के लिए 30 स्क्वायर मीटर से ज़्यादा कारपेट एरिया नहीं होना चाहिए। सेम अगर आप एल आई जी के कैटेगरी के अंदर आते हो तो आपकी कारपेट एरिया 60 मीटर स्क्वायर मीटर के अंदर होना चाहिए और आप एम आई जी वन के लिए 160 स्क्वायर मीटर के अंदर होना चाहिए, एम आई जी टू के लिए 200 स्क्वायर मीटर के अंदर होना चाहिए आपकी कारपेट एरिया दोस्तों, तभी आपको लोन की सब्सिडी मिल सकता है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे आप सब्सिडी को कैसे कैलकुलेट करोगे। मान लीजिए दोस्तों आप E W S oblique L I G category से बिलोंग करते हो तो यहाँ पे आप 8 लाख का लोन ले रखे हो जो कि seven percent rate of interest पे ले रखे हो। यहाँ पे सरकार आपको बता रहे हैं आप 8 लाख का जो लोन लिए हो उसमें से जो 6 लाख है उसका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको आ रहा है 7%, उसमें सरकार अपनी तरफ से 6.5% की इंटरेस्ट पे करेगा टोटल अमाउंट, वो भी 15 साल के लिए। यानी आपको जो 6 लाख रहेगा उसका तो मूलधन आपको देना ही पड़ेगा, लेकिन जो 6 लाख के ऊपर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा आपको 0.5% रहेगा, क्योंकि वहाँ पे आपको 6 लाख के ऊपर सरकार 6.5% 15 साल के लिए आपकी जो ब्याज है उसको दे रहा है। तो यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट करोगे आपको मैक्सिमम दो लाख सड़सठ हज़ार तक आपको L I G oblique E W S group को यहाँ पे सब्सिडी मिल रहा है। बचा हुआ जो 2 लाख है दोस्तों वहाँ पे आपको 7% की रेट ऑफ इंटरेस्ट से बैंक को देना पड़ेगा पैसा। और दोस्तों बचा हुआ जो एम आई जी वन है वहाँ पे भी आप सेम कैलकुलेशन कर लीजिए, यहाँ पे 9 लाख तक आपको 4% की इंटरेस्ट रेट की सब्सिडी दिया जाएगा जो कि 20 साल के लिए होगा। और एम आई जी टू के लिए दोस्तों 12 लाख तक आपको 3% की सब्सिडी आपको मिलेगा। इसका अगर अमाउंट हम कैलकुलेट करें तो एम आई जी वन के लिए दोस्तों आपको मैक्सिमम जो सब्सिडी रहेगा वो 2,35,000 रहेगा और एम आई जी टू के लिए जो मैक्सिमम सब्सिडी रहेगा वो 2,30,000 रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ तक हम Pradhanmantri Awas Yojana के बारे में मैक्सिमम चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। अगर कोई चीज़ छूट रखा है दोस्तों यहाँ पे मुझे आपके मन में अगर कोई सवाल आता है तो क-, मेरे को कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो, तो मैं कोशिश करूँगा वहाँ पे मैं आपके सवाल की जवाब देने के लिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए, आपके कीमती समय देने के लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, love you all.